रिमोट कंट्रोल हेलिकॉप्टर, रिमोट कंट्रोल रोबो एक शहर में राकेश नाम का एक चोर रहता था सब लोग उसे देख कर डरते थे अब हर दिन चोरिया करना बहुत मुश्किल हो रहा है पुलिस टेकनोलिजी के जरिये चोरों को आसानी से पकड़ रही है अपडेट होना चाहिए टेकनोलिजी को चोरी करने के लिए उप्योग करना चाहिए अभी जाकर साइन्टिस्ट से मिलता हूँ इस तरह साइन्टिस्ट शर्मा के पास जाता है राकेश को देख कर शर्मा बहुत डर जाता है अरे साइन्टिस्ट, डरो मत, लूटने नहीं आया हूँ, तुमारी मदद चाहिए क्या, मेरी मदद चाहिए? हाँ, मुझे एक रिमोट कंट्रोल हेलिकॉप्टर रोबोट बना कर दो इसके लिए जितना पैसा चाहिए उतना दूँगा नहीं, नहीं, चोरू की बदद करना जूर्म है ये बात अगर पुलिस को पता चली तो मुझे अरेस्ट करके ले जाएंगे अगर तुमने मेरी बात नहीं मानी तो तुमारी खैर नहीं सोच लो, ठीक है, ठीक है, जैसा तुम कहो, वैसा ही करूँगा सबाश, साइन्टिस्ट, तुरन काम चुरू करो ठीक है, इस तरह शर्मा जल्दी जल्दी रिमोट कंट्रोल हेलिकॉप्टर रोबोट को बनाता है ये रहा तुमारा रिमोट कंट्रोल हेलिकॉप्टर रोबोट तुम जैसा कहो, वैसा ही बदलेगा अरे वाह साइन्टिस्ट, जैसा चाता था, बिल्कुल वैसे ही बनाया चुरी के माल में पसंटेज तुम्हें दूंगा मुझे कुछ भी ने चाहिए, बस तुम यहां से तुरन चले जाओ अभी नहीं, पहले इसे चला कर तो देखें रिमोट से हेलिकॉप्टर को स्टार्ट करता है शहर के एक बैंक से पैसे चुरा कर लाने के लिए भीजता है हेलिकॉप्टर बैंक के पास पहुँचकर रोबोट में बदल जाता है यह देखकर सभी लोग डर जाते हैं रोबोट सारे पैसे ठैले में भरकर बाहर निकल कर हेलिकॉप्टर में बदल कर राकेश के पास पहुँचता है वाउ सुपर बैंक से सारा पैसा मेरा हेलिकॉप्टर लेकर आ गया अभी मुझे कहीं जाने की जरूरत नहीं आराम से एक रहस्य प्रांथ में बैट कर चोरिया कर सकता हूँ तैंक यू माइ डियर साइंटिस्ट उसके बाद राकेश उसमें बैट कर रहस्य प्रांथ को चला जाता है फिर वहाँ राकेश शहर में बहुत सारे चोरिया करते रहता है इससे वर्मा नाम का व्यक्ति पुलिस के पास आता है इस्पेक्टर साब शहर में एक हेलिकॉप्टर रोबोट बहुत सारे चोरिया कर रहा है आपको ही बचाना होगा क्यों रहे मेरे कान में कॉलिफ्लावर दिख रहा है क्या हेलिकॉप्टर रोबोट चोरी करे ए कॉंस्टेबल लगता है कोई पागल है जल्दी आसे भगाओ अरे साहब मैं कोई पागल नहीं हूँ मेरे बातों पर भरोसा करे वाह अब तक बहुत सारा पैसा लूट लिया अभी एक गन मिल गया तो अच्छा रहेगा कहां मिलेगा हाँ पुलिस टेशन में बहुत सारे गन्स रहते हैं अभी हेलिकॉप्टर को वहीं बेजवाता हूँ इस तरह रिमोट हेलिकॉप्टर को स्टार्ट करते ही वा पुलिस टेशन पहुंचता है इंस्पेक्टर उसे देख कर ए हवलदार बी अलर्ट लगता है हमारे स्टेशन कोई बड़ा ओफिसर आ रहे है जैसा आपने सोचा उसमें कोई नहीं रहेगा साहब वही चोर हेलिकॉप्टर रोबोट है इस तरह कहते ही रहता है इतने में हेलिकॉप्टर स्टेशन के आगे रुक कर तुरंथ ही रोबोट में बदल जाता है ए रोबोट कौन हो तुम यहां क्यों आए किसने बजवाया मेरे बॉस को गन चाहिए वही चुराने के लिए आया हूँ मेरे रास्ते से हटो इस तरह इंस्पेक्टर को हवा में उड़ा दिता है फिर बाद में गन्स को उठा कर राकेश के पास पहुँचता है बाप रे शहर में हो रही चुरियों का कारण यही है मर गया रे सारे गन्स उठा कर ले गया अब मेरे नौकरी का क्या होगा भगवान अब तुम मेरे बातों पर भरोसा करें सर हाँ हाँ तुमने सच कहा अब क्या करें जल्दी से साइंटिस्ट के पास चलो इस हेलिकॉप्टर को अंद करने का रास्ता वह ही बता सकता है इस तरह साइंटिस्ट शर्मा के पास जाते है साइंटिस्ट सर एक हेलिकॉप्टर रोबोट हमारे शहर में लूट मचा रखा है हम पुलिस भी उसे पकड नहीं पा रहे है आप ही कुछ करे उस चोर ने मुझे धमकी देकर मुझे वो रोबोट हेलिकॉप्टर को बनवाया अब इसका अंद भी मैं ही करूँगा आप फिक्र ना करें उससे भी अधिक शक्तिशाली हेलिकॉप्टर रोबोट को बना कर देता हूँ इस तरह शक्तिशाली हेलिकॉप्टर रोबोर्ट को बनाता है हेलिकॉप्टर रोबोर्ट बिल्कुल तियार है इंस्पेक्टर सहब आपकी हर एक ओर्डर को मानेगा इसमें मैंने सेंसर भी लगा दिया है इससे ये चोर हेलिकॉप्टर रोबोर्ट का पता बता देगा तुरंट जाकर उसे पकड़ लीजिए इंस्पेक्टर हेलिकॉप्टर से वहां से निकलता है एक जगा राकीश का चोर हेलिकॉप्टर दिखता है तुरंट ही इंस्पेक्टर वहां उतर कर ए चोर कहीं के, मुझसे बचकर नहीं जा सकते, तुरन सरेंडर हो जाओ मैं और सरेंडर हो जाओ, ये नहीं हो सकता इंस्पेक्टर तुम्हें कितना पैसा चाहिए उतना लेकर यहां से चले जाओ तुम्हारे जैसे लोटेरे को मैं कभी नहीं छोड़ूँगा, अभी तुम्हें जेल बजुआ करें रहूँगा ये तुमसे नहीं होगा इंस्पेक्टर हलिकॉप्टर रोबोट, catch that thief इस तरह हलिकॉप्टर रोबोट में बदल जाता है पिर राकेश भी अपना रिमोट कंट्रोल हलिकॉप्टर को रोबोट में बदलता है दोनों रोबोट के बीच एक भ्यंकर लडाई होती है इस में इस ऊपिपनी को नहीं होते है लड़ कागेश एक बचिटी अनसपाइब आखिल में राकेश का रोबोट हार कर नीचे गिर जाता है बाद में लुटेरे राकेश को अरेस्ट कर लेते हैं बाद में इस्पेक्टर साइन्टिस्ट के पास जाकर धन्यवाद कहता है तब से सारे शहर के लोग खुशी से अपना जीवन बिताते रहते हैं दोस्तों अगर आपको ये कहानी अच्छी लगी और आप आगे भी इस प्रकार की कहानिया देखना चाहते हैं तो हमारे इस चैनल को जरूर सुस्क्राइब करेंगे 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 अप्रूर